Hello friends, welcome back to Prem Bhatia. आज के वीडियो में हम माइक्रोस्कोप के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे कि माइक्रोस्कोप के कौन कौन से पार्ट्स होते हैं और इसका क्या उपयोग है, और ये भी देखेंगे कि हम इसको कैसे उपयोग में लें और किस प्रकार से हम इसका रखरखाव कर सकते हैं ताकि माइक्रोस्कोप अल्प समय में ख़राब ना हो। जैसा कि आप देख पा रहे हैं, हमारे सामने 2-3 माइक्रोस्कोप पड़े हैं। तो अगर हम इसके प्रकार की बात करें तो मुख्य रूप से हम इसको दो भागों में बांट सकते हैं, मोनोक्यूलर और बाइनोक्यूलर। तो यह जो पार्ट, ये जो नाम मिला है वो इस पे आई पीस के आधार पर मिला है। तो आप देख सकते हैं कि जो मोनोक्यूलर माइक्रोस्कोप होता है उसमें पावर सप्लाई की आवश्यकता नहीं होती है, और इसमें आप जब स्लाइड को देखेंगे तो इसमें आपको जो स्लाइड है वो एक आंख से देखनी पड़ेगी। इसके अलावा आप binocular microscope होता है वो देखने में काफ़ी कंफर्टेबल होता है और इसमें इलेक्ट्रिसिटी की आवश्यकता होती है। तो जो हम लैब में माइक्रोस्कोप यूज़ में लेते हैं वो कंपाउंड binocular microscope यूज़ में लेते हैं, और जनरली मोनोक्यूलर जो माइक्रोस्कोप होते हैं हम लैब में उपयोग में नहीं लेते हैं। हालांकि कुछ लैब जो कि टीचिंग के लिए उपयोग में होती है, जैसे बॉटनी या जूलॉजी लैब है, उसमें इस प्रकार के माइक्रोस्कोप यूज़ में लेते हैं, या कोई ऐसे स्टडी के लिए कोई उपयोग में लेना चाहता है तो इस प्रकार के माइक्रोस्कोप यूज़ में लेते हैं। जबकि एक अच्छी लैब के लिए जो हम माइक्रोस्कोप यूज़ में लेते हैं binocular compound microscope यूज़ में लेते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी बॉडी मुख्य रूप से तीन भागों से मिलकर बनी होती है, हेड, बॉडी और फुट। तो इसी प्रकार से हम माइक्रोस्कोप को भी तीन भागों में बांट सकते हैं, एक तो हेड पार्ट, एक बॉडी पार्ट और एक फुट या बेस पार्ट। ये तो हो गए मुख्य पार्ट, और इस पार्ट में भी और भी कई सब पार्ट हो सकते हैं। जैसे हमारे हेड की बात करें तो उसमें हमारे आँख, नाक, कान ये सब पार्ट्स होते हैं। वैसे ही माइक्रोस्कोप के अगर हम हेड की बात करें तो सबसे ऊपर की साइड आपको देखने को मिलेगी आई पीस। तो जहाँ पर हमारी आई उपयोग में आती है उसको हम आई पीस कहते हैं। तो आई पीस सिंगल हो सकता है, डबल हो सकता है। तो जैसे कि हमने बात की, अगर सिंगल आई पीस आपको दिखाई दे रहा है तो वो मोनोक्यूलर माइक्रोस्कोप में दिखाई देगा, और अगर आपको आई पीस दो दिखाई दे रहे हैं तो वो binocular microscope होगा। आई पीस में लगे जो लेंस होते हैं वो 5x से लेकर 30x तक अवेलेबल होते हैं। अर्थात जो हम जनरली यूज़ में लेते हैं या तो 5x use में लेते हैं या फिर 10x use में लेते हैं। जनरली अगर आप एक माइक्रोस्कोप खरीदेंगे तो उसमें आपको 10x वाला आई पीस आपको मिल जाएगा। इसके साथ ही जो आई पीस होते हैं इनके बीच की दूरी को एडजस्ट करने के लिए एक स्पेस दिया गया होता है, तो आप अपने अनुसार दोनों आई के बीच की जो चौड़ाई होती है उसको आप एडजस्ट करके अपनी एक शार्प इमेज प्राप्त कर सकते हैं। तो इसके लिए भी माइक्रोस्कोप में सुविधा दी गई होती है, तो आप इसको इस प्रकार से कर सकते हैं। आँख के अलावा जो दूसरा पार्ट हमारे बॉडी पे होता है वो है नोज। तो इसी प्रकार से एक माइक्रोस्कोप में दूसरा पार्ट है वो है नोज पीस। तो ये एक प्रकार का रिवॉल्विंग स्टेज होता है जिस पर कई सारे लेंस लगे रहते हैं और लेंस की कैपेसिटी अलग अलग होती है। तो इसमें आपको 3 लेंस दिखाई दे सकते हैं और या फिर आपको 4 लेंस भी दिखाई दे सकते हैं। तो जनरली इस प्रकार के जो लेंस है वो अवेलेबल होते हैं। यदि इसमें 4 लेंस लगे हुए होते हैं तो जो पहला लेंस होगा वो 4x का होगा, दूसरा 10x का जिसे लो पावर लेंस कहा जाता है, तीसरा लेंस है हाई पावर लेंस जो कि 40x का होगा और जो अंतिम लेंस होगा वो 100x का होगा जिसे हम ऑयल इमल्सन का लेंस कहते हैं। तो इस लेंस को पहचानने के लिए अलग अलग कोड भी दिए गए होते हैं। उस लेंस के ऊपर एक रिंग दी गई होती है जिसके माध्यम से अगर इस पर मार्किंग नहीं होती है कि यह कौन सा लेंस है, अर्थात 40x है या 10x है, तो उस कलर कोड के अनुसार भी आप उसको पहचान सकते हैं। यदि उस लेंस के ऊपर वाइट रिंग है तो आप समझ सकते हैं कि वह लो पावर से भी कम पावर का लेंस है जो कि जनरली 4x या 5x का हो सकता है। और यह जो लेंस होता है जनरली कुछ ऐसे ऑब्जेक्ट को देखने के लिए उपयोग में लिया जाता है जिसका हमें डीप स्टडी नहीं करनी होती है। जैसे कोई भी एक कण है आपको पूरा देखना है तो इस प्रकार की लेंस का उपयोग किया जाता है। उससे अधिक और जूम करने के लिए जो नेक्स्ट पावर का लेंस होता है वो होता है 10x का। तो इसके ऊपर जो रिंग होती है वो येलो कलर की रिंग देखने को मिलेगी। हाई पावर जो लेंस होता है 40x का, उसके ऊपर आपको ब्लू कलर की रिंग देखने को मिलेगी। और जो ऑयल इमल्सन वाला लेंस है 100x का, उसके ऊपर रेड कलर की रिंग आपको दिखाई देगी। जो कलर कोड वाली रिंग है उसके आधार पर भी आप इस लेंस को पहचान सकते हैं अगर आपको मार्किंग नहीं होती है तो। एक बार दिमाग में बैठा लीजिए। माइक्रोस्कोप का जो यह हेड पार्ट होता है वो बॉडी से कनेक्ट रहता है जिसे माइक्रोस्कोप की आर्म कहते हैं। और इसको आप पकड़ेंगे तो इसकी गर्दन को पकड़ सकते हैं जो ऊपर का पार्ट होता है। हेड के नीचे का जो पार्ट होता है उसको हम मैकेनिकल स्टेज बोलते हैं। यह वह स्टेज होता है जहां पर आपको स्लाइड रखनी पड़ती है या ऐसा ऑब्जेक्ट रखना पड़ता है जिसे कि आपको मैग्नीफाई करके देखना होता है। तो जनरली हम इसके लिए एक स्लाइड रखते हैं, उसके लिए आपको क्लिप दी गई होती है दोनों साइड, तो उसके द्वारा जब आप स्लाइड रख लेते हैं तो वह हिलेगी नहीं, एक तरीके से वो फिक्स हो जाएगी। इसके बाद आप ऊपर की साइड और साइड में एक आपको स्केल देखने को मिलेगी जिस पे आपको कुछ मार्किंग दिखाई देगी।
तो यह वर्नियर स्केल होती है जिसके माध्यम से अगर आपको कोई ऑब्जेक्ट कोई स्टडी के लिए रखनी होती है स्लाइड, तो उसमें उस मार्किंग को लिखा जाता है। जैसे एक स्लाइड है, पीएफ की स्लाइड है, आपको गैमेटोसाइट्स दिख रहा है। उस गैमेटोसाइट को किसी और स्टडी में या स्टूडेंट को दिखाने के लिए कि उसकी पोजीशन क्या है, तो अगर हम उस स्लाइड को उस स्थिति में रखेंगे तो स्केल के माध्यम से आप सेट कर सकते हैं कि इस स्केल पर यह जो आपको पैरासाइट है, गैमेटोसाइट्स है, वो दिखेगा। यह स्टेज ऊपर से नीचे की ओर मूव हो सकता है, लेकिन लेफ्ट राइट नहीं हो सकता है पूरा स्टेज, जबकि स्लाइड को आप लेफ्ट राइट या आगे पीछे कर सकते हैं। इस मैकेनिकल स्टेज के नीचे की ओर कंडेंसर होता है। यह कंडेंसर नीचे से आने वाली लाइट को फोकस करता है, फिक्स करता है और आप अपने अनुसार इसको एडजस्ट भी कर सकते हैं, लाइट को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यदि आप इसको लो करते हैं अर्थात नीचे की ओर रखेंगे तो इसकी जो लाइट है वो ऊपर की ओर कम आएगी, और यदि आप इसको ऊपर की ओर ले जाएंगे तो इसकी लाइट की मात्रा आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो यदि आप लो पावर लेंस का उपयोग कर रहे हैं तो कंडेंसर सबसे नीचे की ओर होगा। उसके बाद यदि आप हाई पावर लेंस का उपयोग कर रहे हैं तो कंडेंसर बिल्कुल मिडिल में होगा, और यदि आप 100x oil emulsion lens का प्रयोग कर रहे हैं तब आपका कंडेंसर सबसे ऊपर की ओर होगा, लगभग स्टेज की ओर टच करके रहेगा। तो इस प्रकार से यह आप लाइट को एडजस्ट कर सकते हैं कंडेंसर की मदद से। इस कंडेंसर में सबसे नीचे की ओर आपको एक फिल्टर होल्डर मिलेगा जहां पर फिल्टर लगा हुआ होता है। ये जो फिल्टर होता है नीचे से जो येलो लाइट आ रही है उसको वाइट बैकग्राउंड देने के लिए उपयोग में लिया जाता है। तो यदि आपका यह फिल्टर नहीं होगा, येलो कलर का जो बैकग्राउंड मिलेगा जो आपकी पिक्चर को क्लियर नहीं दिखा पाएगा। तो एक समान वाइट बैकग्राउंड के लिए इस फिल्टर का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा बॉडी में लगे हुए आपको दो पार्ट मिल जाएंगे जिसको कोर्स एडजस्टमेंट और फाइन एडजस्टमेंट कहते हैं। कोर्स एडजस्टमेंट के द्वारा आप जो मैकेनिकल स्टेज है उसको मूव करा सकते हैं, अप करा सकते हैं और डाउन करा सकते हैं। ये दोनों कोर्स और फाइन एडजस्टमेंट आपको एक साथ मिल सकते हैं या अलग अलग मिल सकते हैं। तो इसके द्वारा आपकी जो स्लाइड की पोजीशन है आप उसको फिक्स कर सकते हैं। और जो फाइन एडजस्टमेंट होता है इसके द्वारा रोटेट करते हैं तब आपकी जो इमेज है वो और अधिक शार्प मिल सकती है। उसके बाद सबसे नीचे का पार्ट आप देखते हैं जिसे हम बेस कह सकते हैं, फुट कह सकते हैं। यह सबसे भारी पार्ट होता है ताकि जो माइक्रोस्कोप है हिले डुले नहीं। इस पार्ट में लाइट सोर्स लगा रहता है, एलिमिनेटर, जो कि फिक्स्ड होता है या इसको मूव किया जा सकता है। तो इसके अंदर एक बल्ब लगा रहता है जिसके द्वारा लाइट प्राप्त होती है। इस एलिमिनेटर में आपको आयरिश डायाफ्राम दिख जाएगा जो कि लाइट को कम या ज़्यादा करने के उपयोग में आता है। तो आप अपने अनुसार इसको सेट कर सकते हैं। तो आप देख रहे हैं ये इस प्रकार का आयरिश डायाफ्राम होता है और जितनी आपको लाइट चाहिए उसके अनुसार ही आप इसको ओपन कर सकते हैं या क्लोज कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम माइक्रोस्कोप के कुछ और पार्ट्स की बात करें तो पावर सप्लाई आ रही है या नहीं आ रही, इसके लिए आपको इंडिकेटर दिया गया है। इसके साइड में मेन स्विच दिया गया है जहाँ से यह ऑन ऑफ होगा। तो इसके साथ ही जब ये ऑन हो जाएगा तो लाइट की इंटेंसिटी को बढ़ाने के लिए रेगुलेटर दिया गया होता है। तो सबसे पहले जब आप स्विच को ऑन करते हैं तब आपको लाइट सोर्स मिल जाएगा और उस लाइट सोर्स को आप कम या अधिक कर सकते हैं। उसके बाद आपको कंडेंसर मिलेगा, तो कंडेंसर को आप ऊपर नीचे करके भी लाइट को आप कम या अधिक कर सकते हैं। उसके बाद जब आप स्लाइड रखते हैं उसमें और लाइट को और केंद्रित करने के लिए ऑयल का उपयोग लेते हैं। तो इस प्रकार से लाइट को एडजस्ट करने के लिए कई सारे माइक्रोस्कोप में पार्ट्स होते हैं और इसकी इम्पोर्टेंस होती है। तो ये तो हो गई माइक्रोस्कोप के पार्ट्स की बात, और अब हम बात करते हैं इसके रख रखाव की बात। माइक्रोस्कोप को हमेशा एक फ्लैट सरफेस में रखना चाहिए और जब ये उपयोग में नहीं आता है तो इसे लकड़ी के बॉक्स में रखना चाहिए। नमी से बचाने के लिए आपको कुछ सिलिका जेल का प्रयोग कर सकते हैं, तो वह आप लकड़ी के बॉक्स में रख सकते हैं। और यदि आपके पास अवेलेबल नहीं है तो कई सारे लेबोरेटरी के किट आते हैं, वो उसमें आपको सिलिका जेल मिल जाएगा। तो जो भी किट उपयोग में लेते हैं उसके बाद जो सिलिका जेल बची रहती है उसको आप अपने जो लकड़ी का बॉक्स है उसमें रख सकते हैं। और यदि आप रेगुलर यूज़ में लेते हैं माइक्रोस्कोप तो उसको हमेशा ढक कर रखें। इसके लिए आपका कवर है वो माइक्रोस्कोप के साथ अवेलेबल होता है, और यदि अवेलेबल नहीं होता है तो आप इसको बनवा लें किसी ऐसी पॉलीथीन से जिसमें डस्ट उसमें प्रवेश नहीं करें। जब आप माइक्रोस्कोप को लेकर कहीं ट्रेवल कर रहे होते हैं तब आपको इसको पकड़ने के लिए दोनों हाथ का प्रयोग करना चाहिए। एक हाथ से इसकी गर्दन को पकड़कर इसका जो आपका दूसरा हाथ है नीचे फुट पार्ट में या बेस पार्ट में रखकर आप इसको मूव कर सकते हैं। केवल गर्दन पकड़कर इसको मूव नहीं करें। जब आपका काम ख़त्म हो जाए तो हमेशा जो लाइट सोर्स है उसको बंद करके रखना चाहिए। और जब आपका काम हो जाए तो हमेशा जो सबसे लो पावर का लेंस है उसको आपको माइक्रोस्कोप में रखना है। और उसके बाद इसको जो मैकेनिकल स्टेज है उसको सबसे नीचे लेकर आइए। और उसके बाद अगर लेंस पे ऑयल लगा है तो ऑयल के लिए आप हमेशा लेंस को क्लीन करने के लिए लेंस पेपर का ही उपयोग करें। साधारण से जो टिश्यू पेपर आते हैं उसके लिए लेंस क्लीनर के रूप में उपयोग में नहीं लें। इसके अलावा यदि आपका लेंस गंदा हो गया है तो इसके लिए किसी प्रकार की फॉर्मेलिन, स्प्रिट, मेथनॉल इस प्रकार के किसी भी केमिकल का उपयोग नहीं करें। इस प्रकार के जो केमिकल होते हैं वो लेंस को ख़राब कर सकते हैं। तो इस प्रकार के लेंस को क्लीन करने के लिए लेंस क्लीनर अलग से अवेलेबल होता है, उसको ही हमेशा उपयोग में लेवें। इसके अलावा यदि माइक्रोस्कोप को लेकर आपको कहीं ट्रेवल करना है तो इनके कुछ पार्ट्स है उसको आपको निकालना होगा। जैसे आई पीस है उसको आप निकाल कर सेफ पैकिंग करके फिर ही ट्रेवल करना है और जब आप उपयोग में लेंगे तब इसको वापस सेट करके उपयोग में लेना है। ऐसे स्थान जहाँ पर लाइट की सुविधा नहीं है उसके लिए जो उत्तल और अवतल लेंस होते हैं उसको आप ज़रूर साथ में रखें और यदि आवश्यकता पड़ती है तो इसका उपयोग करें। तो यह भी हमें साथ में लेकर चलना है और कभी इमरजेंसी में भी आवश्यकता पड़ सकती है तो इसको भी आप संभाल के रखें और लाइट सोर्स के स्थान पर इसका प्रयोग किया जा सकता है। यदि आपका माइक्रोस्कोप डेली यूज़ में आता है और लैब में टेबल पे ही पड़ा है तब जब आपका काम ख़त्म हो जाए तो इसके आई पीस को आप इस तरीके से ढक कर रखें और इसकी जो केबल होती है वो इस प्रकार से रखें कि किसी के पैर में आकर माइक्रोस्कोप गिर न जाए, तो इस प्रकार से व्यवस्था होनी चाहिए। 100x या ऑयल इमल्सन लेंस है उसका प्रयोग हमेशा ऑयल के साथ ही करें, बिना ऑयल के या पैराफिन के उपयोग में नहीं लेवें। मैकेनिकल स्टेज को अप डाउन करते समय इस बात का ध्यान जरूर रखें कि आपकी लेंस और मैकेनिकल स्टेज एक दूसरे के टच नहीं होने चाहिए। यदि ये टच हो रहे हैं तो आपका लेंस कभी भी ख़राब हो सकता है, चाहे वो 100x हो या 10x। यदि और आप माइक्रोस्कोप के बारे में जानना चाहते हैं और डिटेल से जानना चाहते हैं तो आप कमेंट करके बताइएगा। इसका जो दूसरा पार्ट है अगर आप चाहेंगे तो भी वो अपलोड हो जाएगा। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, तो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर लीजिएगा। चैनल पे पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा लीजिएगा। तो इस वीडियो में केवल इतना ही, मिलेंगे एक और फ्यूचर वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, thank you, thank you very much.